सब्सक्राइब ना फॉर आल दूर दर्शन पर फिर से टेली कास्ट हो रहा है शो के कई सारे सितारे ऐसे हैं जो कि अब इस दुनिया में नहीं रही हैं और इन में से एक हैं विजय अरोडा जिन्होंने शो में मेगनात इंदरजीत का रोल अदा किया था रोल ने भाय था आज हम आपको विजय अरोडा के बारे में कुछ पाते बताते हैं विजय अरोडा ने बॉलिवट की कई सारी फिल्मों में भी काम किया है उनके करियर में दो मौके ऐसे आये जब उन्हें काफी ज़दा पॉपलाइटे मिली पहला तो फिल्म यादों की बरात को लेकर और दूसरा रामैन में ही जी हाँ रामैन में उनका मेगनात का करदार जिसकी आस तक भी बहुद ज़दा चर्चाए होती है आपको ये भी जान कर दिते हैं कि उन्होंने रीना रॉय के साथ फिल्म जरुद से फिल्मों में डेब्यू किया था ये फिल्म साल 1972 में रिलीज हुई थी ये रीना रॉय की पहली फिल्म थी इसके बाद विजय आशा पारिक के साथ राक और हत्कड़ी में नजर आये थे मतादे आपको कि इनको पॉपुलेट्री मिली फिल्म यादो की बाराच से ही इसमें वो जीनत अमान के साथ नजर आये थे फिर वो जया भादूरी, वहीता रह्मान, शबाना आजमी के साथ नजर आये उसी दोर की बड़ी एक्ट्रेसे संग विजय ने परदे पर रिमेंज किया विजय ने जान तेरे नाम, बड़े दिलवाला, जीवन, जोती, सरगम जैसी कई सारी फिल्में की उन्होंने टीवी का रुख भी किया वो रामानंद सागर की शोर रामाएन में मेगनाथ के रोल में दिखाई दिये और काफी ज़दा प्रसिद हो गए, हर जगा फेमस हो गए सीरीज भारत की खोच में भी वो नजर आये विजय रोनने गुजराती फिल्मों में भी काम किया हुआ है अगोदा दे हैं कि विजय ने 110 फिल्मों से ज़्यादा फिल्मों में काम किया था एक्टिंग के अलावा वो एड फिल्म्स और कॉपरेट फिल्म्स भी प्रिड्यूस किया करते थे विजय ने अपने करियर में सफलता का हर स्वाज चखा फिर दो फरवरी साल 2007 को पेट के कैंसर के वज़े से उनकी जान चली गई थी उनकी मृत्यू हो गई थी जिहां पेट का कैंसर उनकी मृत्यू का कारण बना था विजय ने एक्स मॉडल और मिस इंडिया दिलबर से शादी की थी शादी से उनके एक बेटे भी है खरेजी दाम अपडेट्स के लिए आप ज़र रहे हमारे चैनल इंटरन न्यूस के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले सब्सक्राइब ना फर लिए एंट्रेंग अपडेट्स